फिल्मों में बिस्तर पर उंगली प्रक्रिया को समाज के सामने दिखाने वाली वीरांगना swara bhaskar अब शादी के बंधन में बंध गई हैं। ये तो ब्लंडर बोल दिया हमने। शुरू से शुरू करते हैं। फिल्मों में बिस्तर पर उंगली प्रक्रिया को समाज के सामने दिखाने वाली swara bhaskar ने निकाह कर लिया है। इस निकाह को शांति दूत के साथ बड़े ही शांतिपूर्ण तरीके से किया गया है। भैया जी आशीर्वाद दीजिए, आज ट्रोल मत कीजिए। ट्रोल किया मैंने, ये ट्रोल है? अरे भाई यही तो कहा, शांतिपूर्ण तरीके से शादी किया बिना कोई बॉम्ब फोड़े, मतलब आतिशबाजी किए। आइए एक बार जान लेते हैं कि ये सुअर बेगम के शौहर कौन हैं और कैसे इन्होंने चट मंगनी पट ब्याह भी कर लिया। मोहतरमा के नए नए बने शौहर का नाम है फहाद मियाँ, जो सपा के नेता हैं। अब बड़े नेता हैं या टटपुंजे टाइप के नेता, इस पर ज़्यादा नहीं बोल पाऊंगा क्योंकि हमने नेता के तौर पर इनका नाम कभी सुना नहीं। हाँ, सीएए के विरोध में छाती फाड़कर कागज नहीं दिखाएंगे गैंग को लीड करते जरूर देखा था। उन्हीं दिनों स्वरा भी अपनी दो कौड़ी की फिल्मी मंडली के साथ छाती पीट पीट कर सीएए के खिलाफ बयानबाजी कर रही थी। तब लगा था ये लेफ्टिस्ट मानसिकता से ग्रसित है इसलिए ऐसा कर रही होगी, लेकिन ये तो सोचा ही नहीं कि ये तो अपने फ्यूचर को सिक्योर करने में लगी हुई थी, क्योंकि आगे चलकर इसने तो फहाद मियां के बच्चे पैदा करने के लिए सपने संजोए हुए थे। शादी होने से पहले सुअर ने अपने ससुराल के रीति रिवाजों को सीखना बेहतर समझा और शायद उसी सीख के चलते एक फरवरी के अपने ट्वीट में मोहतरमा अपने ही होने वाले शौहर को भाई बता रही हैं। ये सुअर को शायद ये भी नहीं मालूम कि ज़रूरी नहीं कि भाई बहन के बीच ही शादी हो सकती है, अनजान से भी शादियां हो सकती है मुस्लिम्स में। बट ये दो कदम आगे निकलते हुए पहले इन्होंने होने वाले शौहर को भाई बनाया, उसके बाद निकाह किया। चलो अच्छा है, शादी से पहले ही सब समझ लिया, वरना शादी के बाद समझा दिया जाता। एनीवेज, बहुत से लोग ट्विटर पर उन्हें सूटकेस गिफ्ट करने की बात कर रहे हैं, फ्रिज गिफ्ट करने की बात कर रहे हैं। मुझे नहीं पता क्यों कर रहे हैं, ना ना सच में नहीं पता मुझे भाई। एक बात के लिए मैं swara bhaskar की तारीफ करना चाहूंगा कि उसने सही समय पर शादी करके सेटल होने का फैसला कर लिया, क्योंकि अब फिल्मों में उसकी हालत ऐसी हो चली थी कि उसे कभी भी लात मारकर बाहर फेंका जा सकता था। तो अच्छा है समय रहते खुद ही शादी करके फिल्मों को अलविदा कह दिया।
नहीं भैया जी, फिल्में तो फिर भी करेगी ना वो।
अब है ढूंढू, फिल्में करने के लिए उसके पास फिल्में होनी भी तो चाहिए ना। सिंगल रहते तो उसे ना किसी ने शादी के लिए घास डाली ना फिल्मों के लिए। मजबूरीवश सी ग्रेड की रसभरी वाले शोज करने पड़े थे मैडम को। और अब शादी के बाद तो जो रही सही उम्मीद थी कि कहीं किसी बड़ी फिल्म में कोई बाई बाई वाला रोल मिल जाता, तो अब वो भी नहीं मिलने वाला, क्योंकि फिल्मों में हीरो का करियर शादी के बाद ग्रो करता है, लेकिन एक्ट्रेस का करियर शादी के बाद स्वाहा हो जाता है।
हे भैया जी, करीना कपूर और दीपिका पादुकोण का क्या?
अबे ढोंडू, तेरी इतनी घटिया सोच को देखते हुए तो मेरा मन कर रहा है कि तेरे मुंह पर एक घुसंड मार दूं। अबे तू दीपिका पादुकोण करीना कपूर से swara bhaskar की तुलना कर रहा है, तुझे तो शर्म से समुंदर में डूब मरना चाहिए। हालांकि swara bhaskar रियल में इन्हीं दोनों एक्ट्रेसेस की सस्ती कॉपी है। मतलब दीपिका और करीना भी हैं इसी कैटेगरी के, बस उन दोनों ने मुंह थोड़ा संभल कर फाड़ा और ये खुलेआम भौंकती रही। खैर, अब जब अब्दुल मियाँ से हाँ फहाद मियाँ से शादी कर ही ली है तो राम मिलाए जोड़ी एक अंधा एक कोड़ी वाली कहावत सच हो गई है।
फहाद।
अब दोनों मिलकर ऑन पेपर सरकार के खिलाफ प्लानिंग करेंगे। दंगों के वक्त सुअर और उसका शौहर मिलकर तय करेंगे किस एरिया में कितने लोगों को भेजना है।
मतलब?
मतलब तू छोड़ ढूंढू, हमारे व्यूवर्स समझदार हैं, समझ गए होंगे। दिल्ली में दंगों के दौरान सुअर जी Social Media के माध्यम से दंगे भड़काने का काम कर रही थी। अब तो दंगे भड़काने वाला साथ में ही रहेगा तो आराम से दोनों प्लानिंग करते रहेंगे। तो बस यही था सुअर का छोटा सा करियर। अनलेस की आगे किसी सीएए या किसान आंदोलन टाइप में धरने पर बैठी सुअरा पेट्रोल डालकर खुद को जलाने की धमकी देकर सरकार का विरोध करे। मतलब अब इस तरह का माहौल तो उसे मिल ही रहा होगा, क्योंकि एक एक्ट्रेस के तौर पर तो इसका काम खत्म हो चुका है। दुख होता है कभी-कभी, जिसने रांझना फिल्म में अच्छा काम किया था, इवन अनारकली ऑफ आरा में अच्छा अभिनय किया था, वो अपने करियर को और ऊंचाई पर ले जा सकती थी। लेकिन जिस तरह की इसकी मानसिकता थी, इसने प्रोफेशन ही गलत चुना था। इसे शुरू से ही किसी लेफ्टिस्ट गैंग के साथ जुड़ जाना चाहिए था। हालांकि ये फिल्मों के दौरान भी जुड़ी हुई थी, लेकिन बॉलीवुड में आए बिना ये सड़ी हुई मानसिकता के साथ लेफ्टिस्ट ग्रुप में सक्रिय रहती तो आज ज्यादा कामयाब होती। लेकिन देखिए, ऐसी एक्ट्रेस की कहानी इस मोड़ पर आकर खत्म हुई जहां एक सड़क छाप टाइप से उसे शादी करके सेटल होना पड़ा। और सेटल होना तो हम आम भाषा में बोलते हैं, शादी हो जाने के बाद वो सेटल होती है या हमेशा के लिए अकाउंट सेटल हो जाता है उसका, ये भगवान जानते हैं। बाकी I hope कि सुअर अपने आने वाली तीन और सौतनों के लिए भी तैयार होंगी, या ये खुद ही किसी की सौतन बनकर आई हो तो मुझे पता नहीं। एक्चुअली मैंने ये वीडियो बनाकर अपने और आपके चार पाँच मिनट बर्बाद किए, क्योंकि ऐसों की शादी को लेकर तो एटलीस्ट अपना कीमती समय नहीं बर्बाद करना चाहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।